करते थे जागते रहो जागते रहो अब चौकीदार पूरे हिंदुस्तान के सरकारी बैंकों का पैसा अमीरों को दे के कहते हैं भागते रहो भागते रहो भागते रहो हम तो सोचे थे चौकीदार निकलेगा चौकन्ना यह निकला बिल्कुल निकम्मा और आज मोधी साफ जा भाग रहे हैं अब दो करोर नौकरियों की बात नहीं होती अब गंगा साफ करने की बात नहीं हो रही उन 304 संकल्पों की बात नहीं हो रही 15 लाख रुपए जो गरीब की जेब में डालने थे उनकी बात नहीं हो रही अब राष्ट्रबाद की शरण में चले गए हैं मोदी ज और राष्ट्रवाद ये कह सकते हैं राष्ट्रवाद जिन्हों ने सारी सरकारी कंपनियां मारके अंबानी और अडानी को लुटा दी मैं डंके की चोट पे कहता हूँ कि इन्होंने बी एस एनल को मारके पांच लाग पचास हजार करोड रुपए की कंपनी का जो कॉंट्रेक्ट है फोर जी जो सरकारी घवना चाहिए था सरकार को मुनाफ़ाना चाहिए था वो जियो दंदनादन को दे दिया और फोटो किचाई एडविटिस्मेंट की दंदनादन दंदनादन नोट बंदी रात को अनूंस की उस अबेरे पे टीम के साथ फोटो किचाई आज मोदी जी को बताना चाहता हूँ राश्टरबाद की बात करते हो मोदी साथ तो सुनो इस देश के उपर 64 साल में 50 लाग करोड रुपया करजा था तुम्हारे सारे चार साल में 35 लाग करोड करजा बना दिया तुम्हें पहले एक साल में ओस्टन साथ से सत्तर अजार करोड रुपया करजा बढ़ता था अब तुम्हारे इस कारे काल में 6 लाग से उपर 30 साल भारत के सर के उपर करजा बढ़ रहा है तुम्हें बड़ी बड़ी संस्थाएं DRDO हेल जो फाउज के निर्वान के लिए मशूर मानी जाती थी जिन्होंने प्रिथ्वी बनाई जिन्होंने आकाश बनाई यह सब मजाइज हैं जिन्होंने अगनी बनाई उनके हक को मारके साथ साथ हजार करोड के कांट्रेक्ट तुमने अमबानी और एदानी को दे दिये मिसाइल बनाने के कांट्रेक्ट तुमने अमबानियों को दे दिया एदानियों को दे दिया तुमने इनको 1240 एकर जमीन 40 करोड की थी सीमेंट प्लांट लगाने के लिए और इन्होंने 5000 करोड की बेच दी बगैर सीमेंट प्लांट लगाए तुम इन बातों से मुकरते हो 17 लाग करोड रुपया एन्पी हो गया है कि सरकारी बैंकों का पैसा लेकर अमीर भाग गये सुप्रीम कोर्ट ने बाजू मरोड के सारा शिरी से पैसे लिए वापस सुप्रीम कोर्ट ने ही अमबानी को घुरा अमबानी ने 5000 करोड वापस किये यहाँ बात है कि 17 लाग करोड रुपय लेके यह चले गए सिर्फ सरकारी बैंकी है प्राइवेट बैंक से 10 परसेंट रुपया गया है तोनों पाटियों ने करजे माफ किये हैं तुमने अमीरों के 3 लाग 25 जार करोड माफ किये इंसेंटिव के नाम पे और कॉंगर्स ने 72 हजार करोड रुपया जरी तिसनों का माफ किया है तुम बात करते हो राष्ट्र भक्ती की यह आंक्रे है मेरे पास भोधी साब यह आंक्रे है मेरे पास पे टियम मुनाफे में SBI डूब रहा है जियो मुनाफे में PSNL डूब रहा है प्राइवेट एरलाइन मुनाफे में और इंडियन एरलाइन्स डूब रही है तुम बता दो तुम ही कहते थे ना ना खाऊंगा ना खिलाऊंगा रे चम के खाया और डट के खिलाया तुमने ठोक के लूटा और किसी में विरोध किया तुमने डट के कूटा तुमने लोग तंतर को डंडा तंतर बना दिया खुंडा तंतर बना दिया ट्रोल तंतर बना दिया भै तंतर बना दिया भै के उपर राज कर रहे हो तुम पहले हिंदुस्तान गोरे अंग्रेजों से लड़ा था तो इस देश को डिवाइड करते थे और राज करते थे और ये देश वोट डालेगा काले अंग्रेजों से मुक्त होने के लिए उन्हें इस देश को अमीरों का खुलाम बना दिया 99% घर उनके बार चोकिदार नहीं खड़ा होता नहीं अभी मेरे बोलने की बारी है गुरू पहले ये जवाब दें ये जवाब दें इन बातों का इन बातों का कोई जवाब हो तुमने और तो और जो नौकरियां भी थी उनका ठेका भी अमबानियों को दे दिया क्योंके अमबानियों ने जो भी कॉंट्रेक्ट लिए उसकी manufacturing जाके चाइना में करवाई है क्योंकि चाइना में सस्ता बनता है हजारों लोग बेरोजगार के शिकार हो गए हजारों लोग करोडों लोग एक करोड़ दस लाग नौकरियां गई तुमने कहा मेरी 8.2 GDP है और नौकरी 8.2 GDP में सिरफ 8.5 साल में तुमने कहा था 2 करोड़ एक स 65 मिलिएन जॉप दे रहा है पांच साल में एक दिन में 35 हजार नौकरी दे रहा है और वो भी तुम वहां से मैनुफेक्चरिंग करा रहे हो अरे कहां की राश्टर भगती है तुमारी देश को बांट रहे हो मंदिर के नाम पे मस्जिद के नाम पे सोज को तुमने इलेक्शन का जरिया बना लिया मोदी जी की आर्मी पहले आतंकी हमले होते थे तो हजूर स्टीफे देते थे शिवराज पाटिल साप ने दिया विलासराओ देश्मुक जी ने दिया अब आतंकी हमले होते हैं तो तुम वोट मांगते हो चैए तुमारी कि दान में आके लोगों को भटकाओ मत मुद्दों से परे मत करो आकर रोजगार की बात करो ना मंदिर की बात हो ना मस्जिद की बात हो प्रजा बेरोजगार है पहले निवालों की बात हो किसान की पगड़ी की बात हो औरत के सम्मान की बात हो घरीद की रोटी की बात हो ना मिला ना रोजगार मिला हर मोबाइल चलाता हुआ एक बेरोजगार मिला और आज मैं टंके की चोट पे आपको कह रहा हूं तुझे फकीर कहूं या गंगा तुझे फकीर कहूं या गंगा, तुझे भाशनवीर कहूं या दंगा अरे तेरे रूप अनेख है भाईया, तु बहरूपिया रंग बिरंगा बहरूपिया हो, मुखोटा उतर गया है, तुरे ब्रह्मान्द में शोर है कि जमीने तुमने बेच डाली, बैंक तुमने लूट डाले, सरकारी कमपनिया तुमने बंद कर दी और अब तुम राष्ट्रवाद की शरण में जाते हो, भक्तों को लगता है कि 2014 के पहले हिंदुस्तान था ही नहीं एक रेलवे स्टेशन था और एक चाई की दुकान थी, मोदी जी ने खोद के निकाला हिंदुस्तान, जब तुम पैदा नहीं हुए थे तो संबिदान रच दिया था, अमेटकर साब ने, जब तुम चड़ी में थे, मोदी साब, तो यहां चले गए थे, अंतरिक्स में, भाखरा डैम बन गया था, ग्रीन रेवलूशन आ गई थी, वाइट रेवलूशन आ गई थी, बंद करो, अपना खूड प्रचार, और ना जाओ अब तुम शरन में राष्ट्रवाद के, क्योंकि तुम राष्ट्र विरोधी हो, राष्ट्र भक्त किसी तरह भी नहीं हो तुम, भाई साब यह बताएं कि राजू कांदी ने,